दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्त्य सुरक्षा योजना यानी प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना जिसे मोधी केर के नाम से जाना जाता है। इसकी शुरुआत प्रधान मंत्री मोधी ने 23 सितंबर को जारखंड से किया था। महज 24 घंटे के भीतर ही इस योजना ने रंग दिखाना शुरू कर दिया है। महज 24 घंटे के अंदर देश भर में 1000 से भी अधिक मरीजों को इस स्वास्थ बीमा योजना का लाब मिल चुका है। अधिकारिक सुत्रों के मुताबिक लाब लेने वालों में से सबसे अधिक मरीज 36 घर और हर्याना से रहे। इसके बाद चारखंड, असम और मध्य प्रदेश के मरीज हैं। इस स्वास्थ बीमा योजना के दहद देश भर में 10 करोड परिवारों को 5 लाख रुपे के कैशलेस इलाज की सूफधा दी जा रही है। कुल मिलाकर 50 करोड लोग इस योजना का लाब उठाएंगे। इस योजना के तहद लाब लेने वालों की पहचान करने वाली एजनसी, National Health Agency ने 98 प्रतिशत लाबहर्तियों की पहचान भी कर ली है। लाव लेने वाले परिवारों में से आठ करोड तीन लाख परिवार ग्रामीन इलाकों से होंगे और दो करोड तेतिस लाख परिवार शहरी इलाकों से होंगे इस योजना के तहट हर परिवार को इलाज के लिए अस्पताल में भरती होने पर हर वर्ष पांच लाख रुपे का कवरेज मिलेगा इस योजना से जुड़े लोग पुरिदेश के किसी भी राज्य में कैशलेस इलाज करवा सकते हैं इसका मतलब यह है कि आप चाहे किसी भी राज्य के निवासी हों पुरिदेश में इसका लाब ले सकते हैं मुदी सरकार के स्वास्त सुरक्षा योजना की तारीफ कई विदेशी रेटिंग एजन्सियां भी कर चुकी है